सबी किसान साथियों को नमस्कार आज मैं आपको दिखाता हूँ यह हम रेपपर से बाद गेउं की लाउनी कर रहे हैं रेपपर से गेउं की कटाई करते हैं और फिर लेबर हमारी पूलिया बानती है विल्कुल अच्छे तरीके से लाउनी आये हुए हैं गेउं और यह हमारे पास ट्रेक्टर है 17855 2018 मोडल और इसके साथ है मोग वाली रेपपर हम 2011 से रेपपर से ट्रेक्टर को चला रहे हैं उनकी कटाई कर रहे हैं पहले हमारे पास नोर्मल वाली मशीन थी कम्पनी का नाम तो द्यान नहीं है अब हम पिछले पांच साल से मोग वाली रैपर लेखके आये चे अब इसको पांच वी साल है अब की बार और ये इसकी कटाई की सफाई है ये देखिए अब इतने निचे से गें को काट देती है और एशी सफाई आ रही है बिल्कुल पूरे थेद में और आके तक दिखाता हूँ और ये लाण देखो किस तरीके से है बिल्कुल अच्छा सिदा हुआ लाण कोई बिखरा हुआ नहीं है अब ये देखो कटाई करती हुआ रही है आपके भी सही तरीके से कटाई करके अच्छे से इसमें डाल देती है जाता गिरे हुए के हुए हुए उनमें थोड़ा महत दिक्कत आता है कि वह अड़चे हुए गिर जाते हैं बाकि कटाई सफाई से उनकी भी होती है यह दे खौब बिल्कुल लान कोई बाल तिर्ची नहीं सब्सक्राइब करेंगे तो यह निचे लान देखो अब यह देखो बिल्कुल पूरा प्रोपर सिद्धा लान है कोई आड़ी बात की कुछ भी नहीं है इसके अंदर यह देखो अच्छे से थोड़ा सा समेटा और यह पूरी पूली बन गई अब इसको ऐसे कैसे बांद देंगे तो कोई भी लान भी ब तो अभी तो पूलिया ही बन रही है जैसे जैसे आवा चलने लग जाती है एकदम से गयों कुड़ जाते हैं जद्धा कुड़ जाते हैं फिर उनसे जून नहीं बनते तो हम रैशियों से बरोटे बंद वातते हैं वो उसमें भी बहुत अच्छा काम है अगर बिखरा हुआ नहीं ब Panther तो बरोटे बांधने में जैसे पूले बांधने में वी उठाने में वी लान बिखरता है अगर अच्छा लान गिरा हुआ रैफर की अच्छी कटाई यह तो बिल्कुल नहीं बिखरता बात भरो अच्छे से और उसमें बरोटे में टेक दो ऐसे पूले में बात फ जाल से पीटियों के चाल पे बीड के अधिये ऊंधर करती है और ट्राइवर पे चलाने वाले पे डिपेणड करती है राइंदtal कॉण से गैईरव चला रहा है कि इसपीड पे चला रहा है किये 아क कौन से उचल रहा है कि इक्सपीरियंस मी необход करता है गायरू में चला रहे हैं कितनी स्पीड पे चला रहे हैं ये एक्सपीरियंस भी मेटर करता है और काम आपके सामने ये रैपर का कैसा काम कर रही है ये ट्रेक्टर की चाल है इस स्पीड पे ट्रेक्टर चलता है ये देखिए आप ट्रेक्टर की चाल देखिए लिप्ट वाली रेपपर है पिछे से बंद के जा रही है बीडियो से ग्रेक्ट होगे अग यह देखो आप लाण की कटाई देखो यह अब लाण को हम देखें तो यह देखिए ऐसे अगर अंगल नाप में तो च्यार अंगल पांच अंगल के आसपास लाण उपर से लेती है अगर इस से निच्चे लेंगे तो क्या होगा जैसे ये कई जगे मुस्व अगेरा से और ठोड़ा तिल्ला हो जाता है अब देखो तो और निच्चे लेंगे तो इसमें दाते फस जाएंगे और जुंडि उखाड लेगा जिससे लान में भी गड़बडी होगी पोदे भी अब यह थोड़ा सब बालू रेट जद्धा है हमारे टिबबे हैं उच्चा निच्चा रहता है तो उस वज़े से और निच्चे नहीं चला सकते फिर उसमें पतियों में भी रेट गलके ब्लेड भी तूटने का खत्रा होता है पर यह मिनिमम लेवल है लगवग साया दी को अभी तक कोई दिक्कत नहीं आई है चार साल होगे मसीन को चलते हुए बैल्ट वगेरा पुलियां वगेरा सब कुछ मसीन का वही है जो कंपड़ी ने साथ दिया था ब्लेड के पत्ने तो बदलने ही पड़ते है कुछ टाइम बाद कुछ खेत काटने के बाद ब्लेडे का स जाती है वाकि और एक्स्ट्रा काम कुछ नहीं हो आई रैपर का आई थी वैसी कि वैसी अच्छा काम कर रही है यह देखो बिलकुल लान पड़ना और नजदीक्की से दिखाता हूं यह ट्रैक्टर अब पहले गयर के हाई में चल रहा है और बारा की रेस है यह स्पीड है इसमें इसमें सबसे बैस्त काम करता है बाकि सभी ट्रैक्टर की अब अपनी अलग चाल और अलग गयर होते हैं लेकिन सवराज में इस चाल में जबरदस्त काम करती है रैपर और यह जो गेहूं है जो आपके सामने अभी कटिंग हो रही है यह गेहूं हमने छिड़क के उगाई हुए थे यह देखिया आप आपको खूड नजर नहीं आएंगे कि वही जैसे खूड में बुए हैं देखो इसके अंदर गैंदे थे गैंदे को हमने रोटवेटर से बवा के बायो एनपिक के इसमें मिलाके और उसको छिड़का फिर एक बार एहरू की बावाई करके उसके अंदर गैंउंका छिड़का हो किया वही जो हम मशीन से बहुतते हैं 45-45 सकेज़ी के अप्रोक्स इसमें भी हमने वही 45-45 सकेज़ी एक एककड में गैंउंका भी छिड़क और उसके बाद फिर रोटवेटर लगाके पवाई करता ही और यह गैंउं है आपके सामने बिल्कुल यह देखिया आप गैंउं यह हमारे घर का बीज पिछली बार कटा लगके बोया था उससे तयार करके और फिर बीज बोया हुआ है अच्छी बाले है अच्छा पके सबसे अच्छा तरीका होता है उसमें रोटवेटर लगाके चिड़के गेंउं बोने का बैदवार में कोई फरक नहीं होता अच्छी बैदवार होती है पानी भी कम जरूत पड़ती है मचीन से बोने की बजाए और केंदे की फसल से अच्छा खात लगता है खेत में एक्स् के अंदर हमने खर्पतवार वगेरा की सप्रे नहीं की इसमें खर्पतवार नहीं था और यह गयों की पर्फोर्मेंस है आपके आगे सबी किसान साथियों को धन्यवाद वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर करें और चैनल को सस्क्राइब जरूर करें ऐसी और जानकारी के लिए अब हमारे चैनल से जुड़े रहें